नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। आइए जानते हैं बृहस्पति पर ऑरोरा पैदा कर रहे हीट वेव्स के बारे में। JAXA यानी Japan aerospace exploration agency के वैज्ञानिकों ने बृहस्पति ग्रह पर एक अप्रत्याशित 700 डिग्री सेल्सियस की हीट वेव की खोज की है। यह हीट वेव विशाल गैसीय ग्रह पर 1,30,000 किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैली हुई है, जो पृथ्वी के व्यास का लगभग 10 गुना है। बृहस्पति ग्रह पर सौर हवा के प्रभाव के कारण ध्रुवों के चारों ओर स्थायी अरोरा बनते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार ये अरोरा ध्रुवों के आसपास के क्षेत्र को 700 डिग्री सेल्सियस से अधिक गर्म कर रहे हैं। सैद्धांतिक रूप से वैज्ञानिकों के अनुसार बृहस्पति के ऊपरी वातावरण में माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस का तापमान होना चाहिए था, जो वैज्ञानिकों के अनुसार 400 डिग्री सेल्सियस से अधिक पाया गया है। यह उच्च तापमान बृहस्पति ग्रह के लिए अविश्वसनीय रूप से अधिक है, जो ग्रह पर एक अप्रत्याशित हीट वेव को दर्शाता है। बृहस्पति ग्रह को एक ठंडे ग्रह के रूप में जाना जाता है। यह सूर्य के प्रकाश का केवल 4% प्राप्त करता है। अरोरा को सामान्यतः ध्रुवीय रोशनी के रूप में जाना जाता है और ये सौर हवा की तीव्रता में बदलाव के कारण मैग्नेटोस्फीयर में हलचल का परिणाम होते हैं। नासा के अनुसार आज सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति पृथ्वी से अपनी निकटतम दूरी लगभग तीन सौ सड़सठ मिलियन मील दूर से गुजरेगा। उन्नीस सौ तिरसठ में बृहस्पति पृथ्वी से लगभग इतनी ही दूरी पर था। बृहस्पति का पृथ्वी से सबसे दूर बिंदु लगभग 600 मिलियन मील दूर है।